In West Bengal, as a Ram Navami procession was crossing a Muslim neighborhood, uh, the mob set several shops and vehicles on fire.
ये माइनॉरिटी का इलाका क्या होता है ये तो बताइए ना वकार साहब।
मैं आपसे थोड़ी ना करूँ, आप मेरी बात मानिए।
ये मुस्लिम मोहल्ला क्या होता है?
What is a Muslim area, Shehzad Poonawalla?
Muslim area, एक सेक्युलर देश में क्या होता है Muslim Area? तो इसका एक बड़ा अच्छा सा उत्तर News लॉन्ड्री ने दिया। सच्चर कमीशन को कोट करते हुए the wire के रेफरेंसेस दे देकर इन्होंने बताया कि मुसलमानों को कोई घर नहीं देता, इसीलिए एक मुस्लिम घेटो बन जाता है। अब भाई तुम वेलकमिंग तो हो नहीं ना, जो कि एक लिमिट तक सही भी है। और ऐसा बहुत स्थानों पर देखा गया है कि मात्र रिलीजन के कारण घर किराए पर नहीं दिया जाता या घर बेचा ही नहीं जाता। लेकिन यहाँ दो प्रश्न उठते हैं। पहला, ये प्रॉब्लम क्रिश्चियन, बौद्ध, सिख, जैन, पारसी किसी अन्य को क्यों नहीं हो रही है? क्या केवल एक ही समाज माइनॉरिटी है? ये सब माइनॉरिटी नहीं है? इनके घेटोज कहाँ हैं? और तो और इन माइनॉरिटी में से भी कोई व्यक्ति इस सो कॉल्ड Muslim Area में क्यों नहीं रहता है? दूसरा, RamNavmi क्लैशेस में बात साथ रहने की नहीं हो रही है, यहाँ बात हो रही है स्वतंत्र भारत में आप किस स्थान पर घुस सकते हो, रह सकते हो कि तो बात ही नहीं है, मात्र घुस सकते हो, अपने प्रोसेशन निकाल सकते हो कि नहीं। तो आज बात करेंगे देश में बढ़ रहे तनाव के बारे में और मुख्यतः उस सोच के बारे में जो इस तनाव को बढ़ाती है। आप देखते रहिए Aaj ki Taza Khabar. RamNavmi का दिन शोभा यात्रा निकाली गई और उसके पश्चात देश के अलग-अलग स्थानों पर समाचार आने प्रारंभ हो गए। पहला समाचार आया छत्रपति संभाजी नगर से और हिंदुस्तान टाइम्स की इस रिपोर्ट के अनुसार वहां एक विशेष वर्ग के लोगों ने सोचा चलो आज मंदिर में पेट्रोल से अभिषेक किया जाए, तो उन्होंने वहां जाके बम चिकी बम बम कर दिया, जिससे टेंशन बढ़ गई। इसके बाद सिमिलर समाचार गुजरात और वेस्ट बंगाल से भी आ गए। इतने में बिहार ने कहा रुको जरा, सब्र करो, तभी नालंदा से समाचार आ गए और तभी दौड़ता दौड़ता कर्नाटका आया और बोला अकेले अकेले कहाँ जा रहे हो? तभी दूर से आवाज आई हमें साथ ले लो जहां जा रहे हो। दौड़ता दौड़ता यूपी भी आ रहा था। इधर दिल्ली की पुलिस ने जहांगीरपुरी में RamNavmi प्रोसेशन निकालने की परमिशन ही नहीं दी। फिर बाद में जब इस पर थोड़ा हंगामा मचा तो दिल्ली पुलिस ने परमिशन दे दी ऐन मौके पर और एक बड़ी हैवी पुलिस को डिप्लॉय किया गया जहांगीरपुरी एरिया में, तब जाके वहां पर राम जी की शोभा यात्रा निकल पाई। दिल्ली पुलिस ने Hanuman Jayanti पर भी शोभा यात्रा निकालने की परमिशन पहले तो डिनाई कर दी, फिर ठीक एक दिन पहले रात को परमिशन दे दी। अब या तो दिल्ली पुलिस ने ये स्ट्रेटेजी बना ली है कि भाई देखो पत्थर पेट्रोल इकट्ठे करने का समय ही ना मिले और पहले ये बताया जाए कि नहीं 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 प्रोसेशन नहीं निकलेगा और बाद में ऐन मौके पर आप प्रोसेशन निकालने की अनुमति दे दो। पर जहांगीरपुरी में हैवी पुलिस फोर्स डिप्लॉय करने के बाद ही प्रोसेशन निकले हैं, ये इंपॉर्टेंट बात है। जहांगीरपुरी पर इतना फोकस इसलिए क्योंकि पिछले ही वर्ष Hanuman Jayanti पर इसी स्थान पर बड़ी टेंशन हुई थी।
मीर फजल नाम का एक पत्रकार, उसने RamNavmi की रात को एक 24 ट्वीट का थ्रेड बनाया Twitter पर और पूरा ब्लेम जिन 24 ट्वीट्स के आधार पर डाला गया एक पर्टिकुलर कम्युनिटी पर जो कि मीर फजल की नहीं थी। मीर फजल जुबैर का बढ़िया दोस्त है और इन 24 ट्वीट्स के ही सहारे सारे लोग अपनी सुविधा अनुसार शेयर करके कह रहे हैं कि देखो इन्होंने ही किया है और इनका कोई फैक्ट चेक भी नहीं दे रहा है। अब इन 24 ट्वीट्स का फैक्ट चेक जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है और उसमें से जो 21वें नंबर वाला ट्वीट है जिसमें लिखा था कि राजस्थान गंगानगर में हिंदुओं ने एक मस्जिद पे भगवा लहरा दिया, उसका भांडाफोड़ राजस्थान पुलिस ने स्वयं कर दिया और इस पूरे थ्रेड में से मात्र एक इस ट्वीट का फैक्ट चेक हुआ ऑल्ट News के द्वारा और उसमें भी पूरे आर्टिकल में कहीं पर भी इसके मेन सोर्स जो कि, अ, मीर फजल है उसका नाम नहीं था। बहुत बढ़िया से ऑल्ट News वालों ने अपने दोस्त को बचा लिया, भाई वाह। लेकिन काजल हिंदुस्तानी को बच के नहीं जाने दिया। काजल हिंदुस्तानी ने कहा था कि अपने सेल्फ डिफेंस के लिए आप शस्त्र भी उठाएँ क्योंकि पुलिस आपको बचा नहीं पा रही है। यह बात जुबैर भैया ने ऐसे प्रेषित की और अब काजल हिंदुस्तानी के अगेंस्ट गुस्ताखे नबी वाले नारे लग रहे हैं। एफआईआर हो चुकी है, इधर से पुलिस भी काजल के पीछे, उधर से ज़ॉम्बीज भी। लेकिन ये जो काजल ने बोला उससे अधिक एब्सर्ड आरजेडी के एमएलए ने बोला और कहा कि मुस्लिम लड़के बम ना सेल्फ डिफेंस में बना रहे हैं, पर फिर भी इन पे ना कोई एफआईआर है और ना ही सरतन से जुदा के नारे। तो चलिए वापस आते हैं मीर फजल के ट्वीट्स पर और सभी ट्वीट्स की पोल खोलना प्रारंभ करते हैं। भाई ने पहले ही ट्वीट में महाराष्ट्र का 12 सेकंड का वीडियो दिखाकर ऊपर लिख दिया, देख लो प्रूफ देख लो, हिंदुओं ने भड़काया। पूरा वीडियो 2002 बार देखने के बाद भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था, पर एक पक्ष ने उसे इतना फैला दिया कि लोगों को सही में लगने लग गया कि हाँ सच ही बोल रहे होंगे, इतना कॉन्फिडेंटली बोल रहे हैं तो। जबकि इस घटना का सच था कि राम जी के मंदिर के सामने पथराव और बमबाजी हुई, एआईएमआईएम के नेता ने भी इसे माना और बाद में पुलिस ने भी यही कहा। अब अगली ट्वीट में भाई ने बिहार का एक मिनट का वीडियो दिखाया और कहा देखो भड़काऊ गाने चलाए गए मस्जिद के बाहर। हमने वीडियो चला के देखी, वो सही में ही भड़काऊ गाने चल रहे थे। आप भी सुनो। अब भाई RamNavmi पे कुन फाया कुन ना चलाकर जय श्री राम के गाने चला रहे हैं, भड़काऊ तो है ही। और दूसरी बात लिखी इसी ट्वीट में कि जिसे पाकिस्तान जाना है उसे टिकट हम देंगे, ये नारे लगाए गए। तो भाई साहब इस नारे को लगाने के लिए आप पत्थर मार दोगे, आप सर तन से जुदा वाले नारे लगा रहे हो, तब कोई कुछ नहीं कर पा रहा है। आप कह रहे हो कि इन्होंने टिकट देने के लिए, पैसे देने के लिए बात कही और फिर भी आप पत्थर मार रहे हो और वो उचित है। भाई वाह, गजब के प्राणी हो भाई। ये देखो भाई साहब ने एक और 12 सेकंड का वीडियो ट्वीट किया खंडवा मध्य प्रदेश का। भाई ने लिखा, नाम मजहब पूछकर मारा गया इसे। एसएचओ से पूछा तो वो कह रहे हैं कि घायल ने कोई हिंदू मुस्लिम वाली बात नहीं करी है, कौन फैला रहा है ये बात हमें बताओ। और साला ऑल्ट News फैक्ट चेक नहीं कर रहा है इस बात का, बताओ। चौथा वीडियो भाई ने शेयर किया झारखंड हजारीबाग का, दो मिनट का वीडियो था जिसमें विशेष मजहब का जो व्यक्ति है वो बता रहा है कि 40-50 लोगों ने उसको मिलकर मारा। भाई ने बताया कि जहां पर वो था वहां पर किसी का जानवर चोरी हो गया था, तो उसका बस नाम पूछा गया और नाम सुनते ही लोग उसे कूटने लगे। अब या तो इसकी बात मान लो या फिर पुलिस की, क्योंकि पुलिस तो कह रही है कि इसका नाम पूछा गया तो इसने उल्टी बहस की, और उल्टी बहस के बाद जब वो बहस बढ़ी तब जाके झगड़ा हुआ और तब जाके वहां के लोगों ने इसे कूटा। धार्मिक एंगल नहीं था, बहसा बहसी थी। अब आ जाते हैं भाई के वडोदरा के झूठ पर। भाई ने एक मिनट तेरह सेकंड के वीडियो में दिखाया कि मस्जिद पर पथराव हो रहा है, अर्थात गलती दूसरे पक्ष की है। पर सत्य क्या है? सत्य यह है कि कुंभरवाड़ा में जो मस्जिद थी उस एरिया में जैसे ही शोभा यात्रा घुसने लगी वैसे ही शोभा यात्रा को मस्जिद के लोगों ने रोक लिया। दोनों पक्षों में बहस हुई और शोभा यात्रा जैसे ही आगे बढ़ी वैसे ही उस पर पथराव हुआ और बात बढ़ गई। ये पुलिस कह रही है, कोई मीर फजल या AKTK नहीं। पर अब आपके ऊपर है, आप मीर फजल को मानना चाहते हो पुलिस को। फिर एक दरगाह के परिसर में एक व्यक्ति भगवा लहरा रहा होता है, उसका 28 सेकंड का वीडियो दिखाया जाता है मीर फजल के द्वारा। वीडियो में युवक जय श्री राम मां मुझे शक्ति दे के नारे लगा रहा होता है। मेरे अनुसार ये गलत है, नहीं करना चाहिए, पर गंगा जमुनी तहजीब के अनुसार मंदिर में नमाज, मस्जिद में चलो एटलीस्ट मज़ार पे तो शोभा यात्रा निकल ही जाए तो ही क्या दिक्कत है। मुझे लगा कि मीर फजल प्रसन्न होगा और कहेगा देखिए मज़ार में शोभा यात्रा निकाली गई, पर प्यार बांटने वाली साइमा तक दुखी हो गई, तो भाई मीर फजल तो दुखी होना ही था। फिर भाई ने मुंबई की मस्जिद के आगे भड़काऊ नारों की बात कही। हमने देखा तो राम जी की शोभा यात्रा में जय श्री राम के नारे लगे हुए थे। अब भाई पिया हाजी अली के नारे लगते तो बात थी, जय श्री राम के नारे कैसे लग गए राम जी की रैली में, बताओ। फिर बिहार के नालंदा में मजहब विशेष के पवित्र स्थान को जलाने की बात कही गई। बिहार की सेक्युलर पुलिस तक ने इस बात को नकार दिया। इसकी माने या पुलिस की माने, आप डिसाइड करो। लेकिन टीवी नाइन की ये रिपोर्ट देखिए, इसमें बिहार में रिपोर्टर ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहा है और कैमरे पर सब दिखाया जा रहा है। लोग रिपोर्टर को बताते हैं नॉट सो विशेष धर्म का पवित्र स्थान जला दिया गया है, तो रिपोर्टर कैमरा पर मना कर देता है, नहीं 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 भाई कैमरामैन ये मत दिखा दियो।
यहाँ पर मंदिर में भी देखिए तो आग लगा दिया गया है यहाँ पर तो।
नहीं नहीं इसको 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 नहीं देखो।
तो कुल मिलाकर पूरे थ्रेड में भाई की मात्र दो बातें सही हैं। एक, मथुरा की जामा मस्जिद की बाहरी दीवार पर भगवा लहरा दिया गया, जिसके बाद पुलिस ने त्वरित कार्रवाई की और चार लोगों को अरेस्ट कर लिया। हिंदू राष्ट्र की मांग करते हुए टी राजा ने मुस्लिम पक्ष को धमकी दी हैदराबाद में। दूसरी बात यह सही है, पर प्रॉब्लम पता है क्या है? इन दोनों ही स्थानों पर पत्थरबाजी नहीं हुई, बमबाजी नहीं हुई। तो बाकी सभी जगहों पर जहां पे ये सब कुछ हुआ वहां पर इनके बेसिस पे आपने कैसे कह दिया कि गलती हिंदू की? और कुछ ऐसा ही बीबीसी भी करती प्रतीत हो रही है। बीबीसी ने भी ये आर्टिकल छापा और उसको इस तरीके से छापा मानो सारी गलती जो है हर एक जगह जहां पे दंगा हुआ वो सारी गलती टी राजा के भाषण से शुरू हुई और भाषण पर ही खत्म हुई। इस वर्ष छह राज्यों से इस प्रकार के टेंशन के समाचार हैं। पिछले वर्ष 10 राज्यों में सेम RamNavmi और Hanuman Jayanti के आसपास ऐसी टेंशन्स बढ़ी थी। कारण इस बार और पिछली बार दोनों ही के सेम थे, जिसका क्रक्स है Muslim Area में शोभा यात्रा निकालते क्यों हो, और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि RamNavmi या Hanuman Jayanti से प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम सरस्वती पूजा से भी है। 2020 में चार अलग-अलग स्थानों पर टेंशन बढ़ी थी। 2022 में छह अलग-अलग स्थानों पर इसी प्रकार की रिपोर्ट्स आई थी और उसमें एक बच्चे की मृत्यु तक हो गई थी। जितना इतिहास में पीछे जाओगे उतने अधिक एग्जाम्पल मिलते जाएंगे, जिसका ना तो हमारे पास समय है और ना ही उसका कोई प्रयोजन। प्रॉब्लम सरस्वती पूजा के अलावा होली से भी है। पिछले वर्ष छह स्थानों पर टेंशन हुई। प्रॉब्लम लक्ष्मी पूजा से भी है, प्रॉब्लम दुर्गा पूजा से भी है, दिवाली से भी है। ये सब छोड़िए, ईद की प्रेयर्स के उपरांत भी इसी प्रकार के समाचार देखे जाते हैं। अब चलो ये तो धार्मिक त्योहार हो गए। शादी, शादी का प्रोसेशन निकलता है, थोड़ा गाना बजाना भी होता है और उसमें तो कोई जय श्री राम के गाने बजाकर उकसाता भी नहीं है, भड़काऊ म्यूजिक भी नहीं होता है, पर वो मस्जिद के सामने से नहीं निकल पाता है। तो प्रॉब्लम किसी एक पर्टिकुलर त्योहार से नहीं है, प्रॉब्लम बस है। अब इसके अराउंड राजदीप सरदेसाई जैसे पत्रकार कुछ कॉन्स्पिरेसी थियरी भी बनाने का प्रयास करते हैं कि देखिए मात्र उन उन राज्यों में दंगा हुआ है जिन जिन में भाजपा अपनी सरकार बचाना चाहती है या बनाना चाहती है। मतलब राजदीप को उत्तर प्रदेश, गुजरात में इतने भारी बहुमत के बाद भी सरकार गिरती लग रही है। मतलब पॉलिटिकल एनालिस्ट बनना, परंतु राजदीप जैसा मत बनना। और ये दिक्कत चुनावी नहीं है, ये दिक्कत सैकड़ों वर्ष पुरानी है, वो भी दिखाता हूं। तो यदि मात्र RamNavmi की इन पर्टिकुलर बात करें तो 1871 में बरेली में RamNavmi का प्रोसेशन निकला और दंगे हो गए। 1872 में इलाहाबाद ऑफिशियल एडमिनिस्ट्रेशन की रिपोर्ट आई जिसमें सीधे रूप से लिखा था हिंदू RamNavmi मना रहे थे, मुस्लिम पक्ष उन्हें किसी भी तरीके से रोकना चाहता था और उन्हें रोकने के लिए फिर हिंसा को चुना गया। पूरी रिपोर्ट में जो जो लिखा है वो पढ़ भी नहीं सकता मैं यहाँ पर, क्योंकि अगर मैंने पढ़ दिया तो यूट्यूब बुरा मान जाएगा। 1714 में होली पर एक मुस्लिम युवक को गुलाल लग गया था, तो इस बात पर पूरे शहर को दंगे होंगे हो गए भाई साहब। 1882 में सालेम में दंगे इसलिए हुए क्योंकि हिंदुओं की शादी में म्यूजिक बज रहा था और पास में मस्जिद थी, तो मामला कोर्ट तक भी गया था। 1925 के आसपास ये टेंशन बहुत ज्यादा बढ़ गई थी और वो टेंशन आज तक चले ही जा रही है। अंबेडकर ने इस सबसे फ्रस्ट्रेट होकर लिखा था कि मुस्लिम समाज को भारत में मस्जिद के सामने म्यूजिक बैन करने का प्रावधान चाहिए, परंतु किसी मुस्लिम कंट्री तक ने, यहां तक कि अफगानिस्तान तक ने ये लॉ नहीं लगाया हुआ है, पर इन्हें भारत में चाहिए। अब इस प्रकार के मामले जब कोर्ट में जाते हैं ना तो मूल कारण पता चलता है। तमिलनाडु में एक मामला गया कि हिंदुओं के टेम्पल प्रोसेशन मस्जिद के सामने से नहीं निकलने चाहिए, ऐसी अपील की गई। तो इस पर कोर्ट ने कहा देखो भैया, रोड्स जो है ना India की वो सेक्युलर है और उन रोड्स पर चलने से किसी को नहीं रोका जा सकता। वेस्ट बंगाल में जो भी हुआ उसके उपरांत वहां की सीएम ने कहा मुस्लिम समाज रमजान का पवित्र महीना मना रही है और इस पवित्र महीने में वो ये सब अपवित्र काम नहीं करते हैं। नीतीश कुमार ने भी दोषियों पर दोष ना डालकर उसे बीजेपी एआईएमआईएम की ओर डाइवर्ट कर दिया। Media हाउसेस भी दोषियों को बचाने में, दोष को दूसरों पर डालने में, बीजेपी आरएसएस करने में लगी हुई है। यहां तक कि जय श्री राम के नारे को भी लगातार विलीफाई किया जा रहा है। यहां तक कि जय श्री राम के नारे को भी लगातार विलीफाई किया जा रहा है। और अब तो वो दिन आ गया है कि जय श्री राम को प्रोवोकेशन माना जाने लग गया है और इस पर चिंतन मनन भी नहीं होता है। अपीजमेंट का लेवल तो इतना है कि एनसीईआरटी की ट्वेल्थ की पुस्तक ये तक कह देती है कि भारत पाकिस्तान का जो बंटवारा हुआ वो मात्र इसलिए हुआ क्योंकि हिंदू अपने प्रोसेशन निकालते थे, वो मस्जिद के सामने से निकलते थे और मस्जिद में बैठे लोग जो अपने ईश्वर को याद कर रहे होते थे उनकी साधना में मग्न होते थे, उनकी साधना में विघ्न पड़ता था, तो फिर दंगे होते थे। और इवेंचुअली उन्हें लगा कि हमें तो पीस तभी मिलेगी जब हम अपनी कंट्री मांग लेंगे, तो उन्होंने पाकिस्तान मांगा। अगर उनको हम यहाँ पे पीस दे देते तो वो कभी भी पाकिस्तान नहीं मांगते। अब बताओ, इतनी अपीजमेंट के बाद कौन ही मानेगा? मानेगा तब जब उसे बताया जाएगा बेटा तू गलत है, ठीक है, और अगर ऐसा कर दिया तो वोट कट जाएंगे।
Muslim Area को सीधा सीधा नो गो जोन बोला जा रहा है भारत में, उस भारत में जिसके लिए स्वयं कहते हैं किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि केवल ये नो गो जोन्स भारत में ही हैं। एंजेला मर्केल जर्मनी की चीफ थी, उनकी इमिग्रेंट्स को बुलाने की ओपन डोर पॉलिसी थी। अब वो स्वयं कहती हैं जर्मनी में नो गो जोन्स बन गए हैं, इनका ना किसी को कुछ करना पड़ेगा। ये जो स्टोन पेल्टिंग है ये स्वीडन और इसराइल में भी अभी हाल फिलहाल में देखी गई है और वहाँ पर भी एक पर्टिकुलर समुदाय के द्वारा ये देखी गई है। लंदन में भी शरिया नो गो जोन्स बन रहे हैं, फ्रांस में भी शरिया नो गो जोन्स देखे जा रहे हैं। एक ऑथर ने अपनी स्टडी में पाया शरिया नो गो जोन्स पूरे ब्रिटेन में कई स्थानों पर पाए जाते हैं और यहाँ पर तालिबान स्टाइल में प्रबंधन चलता है, पुलिस घुस नहीं पाती है और वाइट घुसते हैं तो पीट दिए जाते हैं। श्रीलंका में भी अभी ईस्टर की प्रोसेशन निकली तो वहां पर भी इसी प्रकार का अटैक देखने को मिला। तो मुद्दे की बात यह है कि पूरे विश्व में Muslim Area no go zone बनता जा रहा है और यहाँ पर किसी दूसरे को ब्लेम करने से बढ़िया है कुछ सुधार अपने में लाए जाएं और अपने में सुधार लाने के लिए चिंतन मंथन करना आवश्यक है और ये जानना आवश्यक है कि भाई हमने कुछ तो गलत किया है। आप देख रहे थे Aaj ki Taza Khabar। आशान्वित हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें Patreon और यूपीआई के माध्यम से सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक पिन कमेंट डिस्क्रिप्शन में है। सब्सक्राइब अवश्य करके जाना, नहीं तो देखो ऐसा है बात करना छोड़ देगी भाई साहब। ठीक है, तो जय हिंद, जय भारत।